हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए Maggi manchurian की रेसिपी लेकर आए हैं, जो कि खाने में बहुत ही डिलीशियस है, यम्मी बनकर रेडी होगी। तो आइए देख लेते हैं हम उसे किस तरह बनाएंगे। ये देखिए, हमने सारी वेजेस अच्छे से वॉश करके कट कर ली हैं। दो पैकेट हमने मैगी के ले लिए हैं, सॉसेज हैं सारी, मैदा है। तो चलिए सबसे पहले एक बाउल रख लेते हैं और इसके अंदर ये सारी वेजेस जो हमने अच्छे से चॉप्ड कर ली हैं उन्हें ऐड करेंगे हम। सबसे पहले हमने एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च ली है, हाफ़ हमने मूली ली है, एक छोटे साइज़ की हमने गाजर ली है, हाफ़ हमने पत्ता गोभी ली है। ये देखिए, एक छोटे साइज़ की हमने प्याज ली है। अच्छे से हमने इन सारी सब्जियों को वॉश करके अच्छे से चॉप्ड कर लिया है। ये देखिए, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और अभी हम इसके अंदर अदरक लहसुन जो हमने बारीक चॉप्ड करा था वो ऐड करेंगे। सबसे पहले हमें मैदा ऐड करना है इसके अंदर। हाफ़ कप हमें मैदा ऐड करना है इसके अंदर। अभी हम इसके अंदर जिंजर गार्लिक जो हमने चॉप्ड कर लिया है बारीक वो ऐड कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से ऐड करेंगे हम। अभी हमें इसके अंदर नमक ऐड करना है। नमक अपने जायके के हिसाब से ऐड करें। ये देखिए, हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। ये देखिए, हाफ़ टी स्पून हमने इसके अंदर रेड चिली पाउडर ऐड करा है। अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। हाथों की हाथों की हेल्प ले लेंगे अपने और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इसमें हमें कोई भी पानी वगैरह इस्तेमाल नहीं करना है बिल्कुल भी। इसे हमें सब्जियों का जो मॉइस्चर होता है बस उसी से हमें इसे मिक्स करते रहना है और अच्छे से हमें बहुत मिक्स कर देना है। हाथों से दबा दबा कर इसे मिक्स करेंगे तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए, हमारे मंचूरियन बॉल्स के लिए मिक्सचर पूरा अच्छे से हमने रेडी कर लिया है। अभी हम इसे साइड में रख देंगे और एक बाउल में हमने कॉर्नफ्लावर ले लिया है, जिसे हमें घोल बनाकर रेडी करना है। ये देखिए, इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका एक अच्छे से घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हमें इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स वगैरह ना रहें। ये देखिए, अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से हमें इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेना है। कॉर्नफ्लावर, सॉसेज, अभी हम आपको सॉस मिक्स कर कर दिखाते हैं। ये देखिए, हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर वन टीस्पून हमने इसके अंदर विनेगर लिया है और हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर रेड चिली सॉस लेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर ग्रीन चिली सॉस लेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर डार्क सोया सॉस इस्तेमाल करेंगे और इन सारी सॉसेस को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, सारी सॉसेस को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। ये दो पैकेट अब हम मैगी के ले लेंगे और पानी बॉईल करने रख दिया था हमने एक पैन में और मैगी को हमने हाफ़ कर लिया है। तीन पार्ट हमें इसके बॉईल कर लेने हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से। और जो हाफ़ पार्ट हमने अलग से रखा है उसे हम क्रश कर लेंगे, जो कि हमें मंचूरियन बॉल्स पर कट करने के काम आएगा। ये देखिए अच्छे से हमें मैगी को बॉईल कर लेना है। हमें मैगी को तोड़ना नहीं है, बस अच्छे से इसे बॉईल करने तक पकाना है। ये देखिए अच्छे से हमें बॉईल कर लेना है सारी मैगी। ये देखिए हमारी मैगी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। ये देखिए अच्छे से हमें स्पून से या फॉक से, जिससे भी आप चाहें मिक्स करते रहें और इसे अच्छे से बॉईल कर लें। ये देखिए अभी हमने जो मंचूरियन बॉल्स का मिक्सचर बनाया था उसकी हमने एक बॉल बना ली है और मैगी के अंदर इसे अच्छे से कोट करके एक कढ़ाई में फ्राई करने के लिए रख देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से हमें फ्राई करना है। हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें मंचूरियन बॉल्स फ्राई करनी है, नहीं तो ये बाहर से जल जाएंगी सारी और अंदर से बिल्कुल कच्ची रह जाएंगी। अगर आप इसे medium low to medium flame पर ही फ्राई करेंगे तो ये अंदर अंदर से बहुत ही अच्छी पककर रेडी हो जाएंगी और बाहर से बहुत ही क्रिस्प बनकर रेडी होंगी, जो कि खाने में बहुत अच्छी यम्मी लगेंगी खाने में। ये देखिए सारी मंचूरियन बॉल्स हम इसी तरह बॉल्स बना लेंगे और मैगी में कोट करेंगे। अच्छे से हमें फ्राई करनी है। अचानक से आपके घर में गेस्ट आ जाए तो ये रेसिपी आप पंद्रह मिनट के अंदर अंदर बना सकती हैं, अपने बच्चों को छुट्टी वाले दिन सर्व कर सकती हैं। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनकर ये रेडी होगी। ये देखिए सारी मंचूरियन बॉल्स हमें मैगी के अंदर कोट करनी है और फिर अच्छे से फ्राई करनी है।
बिल्कुल भी हमें, ये देखिए, बिल्कुल भी हमें मीडियम फ्लेम को हाई नहीं करना है। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करते रहना है। तो हमारी manchurian बॉल्स बहुत ही क्रिस्प बनकर रेडी होंगी, बाहर से बिल्कुल क्रिस्प और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनकर रेडी होंगी, जो कि खाने में बहुत ही यम्मी लगेंगी। ये देखिए, अच्छे से हमें स्पून की हेल्प से फ्राई करते रहना है अलटते पलटते। ये देखिए, अगर हमें हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि वो जल जाएंगी और खाने में भी बहुत ही ख़राब लगेंगी, कोई भी टेस्ट इनका नहीं आएगा। ये देखिए, हमें अच्छे से अलटते पलटते इन्हें गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प कर लेना है बिल्कुल। ये देखिए, सारी manchurian बॉल्स हमारी इसी तरह रेडी हो रही हैं। कितना प्यारा कलर आ चुका है। अभी हम इन सब बॉल बॉल अपनी manchurian बॉल को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया बनकर रेडी हुई हैं। उसी कढ़ाई में हमने वन टेबल स्पून ऑयल छोड़ दिया था। एक क्यूब्स हमने बटर का इसमें ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से बटर को मेल्ट करेंगे। ये देखिए, हमने बिल्कुल बटर को मेल्ट कर लिया है। जिंजर गार्लिक जो हमने बारीक चॉप करके रखा था वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। Maggi manchurian में हमें इसे ऐड ज़रूर करना है। हाफ हमने प्याज ली है, इसे रफली चॉप कर लिया है हमने। ये देखिए, अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मक्खन के साथ प्याज को सिर्फ हमें सौते करना है, पकाना बिल्कुल भी नहीं है, ना ही किसी वेजिस का हमें कलर चेंज करना है। ये देखिए, अभी हम इसके अंदर एक छोटे साइज़ का टमाटर ऐड कर देंगे, जिसके हमने बीज निकाल दिए हैं। इसे भी हमें सौते कर लेना है मक्खन और प्याज के साथ। ये देखिए, अच्छे से हमें मिक्स करना है। हाफ शिमला मिर्च है, वो भी हमने रफली चॉप्ड कर ली है। ये देखिए, हमें सब्जियों को बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पकाना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें ये सारा प्रोसेस करना है, नहीं तो जो सब्जियों का क्रंचीपन है वो पक जाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो हमें सब्जियों को बिल्कुल भी पकाना नहीं है। ये देखिए, अच्छे से हमें मिक्स करना है। अभी हम इसके अंदर पत्ता गोभी ऐड करेंगे। ये देखिए, अच्छे से हमें मिक्स करना है। ये देखिए, सारी सब्जियां हमने अच्छे से मिक्स कर ली हैं। अभी हम इसके अंदर जो हमने सॉसेस रेडी करी थी वो ऐड कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से हमें मिक्स करनी है सारी सॉसेस जो हमने एक बाउल में मिक्स कर कर रखी थी, सारी सब्जियों के साथ हमें मिक्स करनी है। अभी हम इसके अंदर कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे जो हमने घोल बनाकर रेडी रखा था। ये देखिए, अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे सारी सब्जियों के साथ। ये देखिए, अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है कॉर्नफ्लावर और सॉसेस। अभी हम इसके अंदर टमाटो केचप ऐड करेंगे। ये देखिए, अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी सारी सॉसेस का कलर चेंज होने लगेगा, ये देखिए। तो हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। नमक अपने जायके के हिसाब से ऐड करें, क्योंकि हमने मंचूरियन बॉल्स में भी नमक ऐड करा था और सॉसेस में भी नमक होता ही है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें और जो हमने मैगी बॉईल कर कर रखी थी, वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से इसे मिक्स करेंगे सारी वेजेस के साथ। दो पैकेट हमने मैगी मसाला इसके अंदर ऐड करना है। देखिए, अच्छे से हमें मिक्स करना है। अब हमें इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। लगभग हमारी जो मैगी है, वो अच्छे से रेडी हो रही है। बहुत अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। ये रेसिपी आप अपने बच्चों के लिए लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत ही यम्मी रेसिपी बनकर रेडी हो रही है। ये देखिए, अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लेना है। ये देखिए, अच्छे से हमें मिक्स करना है इसे। बहुत ही अच्छे से हमें इसमें मिक्स कर लेना है सब्जियों के साथ और सारी सॉसेस के साथ मैगी को। अभी हम इसके अंदर मंचूरियन बॉल्स ऐड कर देंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से हमें बहुत मिक्स कर लेना है इसे। ये देखिए, अच्छे से, बहुत अच्छे से इसे मिक्स करना है। मिक्स करते रहेंगे, बहुत अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। ये देखिए, अच्छे से बिल्कुल मिक्स करना है मंचूरियन बॉल्स और मैगी को। ये देखिए, अभी ये बिल्कुल रेडी है बनकर। बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है मंचूरियन बॉल्स और मैगी हमारी। अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा बिल्कुल हरा प्याज ऐड करेंगे। ये देखिए, अभी हम इसे आपको सर्व कर कर दिखाते हैं। Maggi manchurian हमारी कितनी डिलीशियस बनकर रेडी हुई है। हम अभी आपको टेस्ट कर कर दिखाते हैं। ये देखिए, कितने सॉफ्ट हमारे मंचूरियन बॉल्स और मैगी बनकर रेडी हुई है। ये देखिए, आप लोग भी आ जाइए इसे टेस्ट करने के लिए। यहाँ तक हमारी वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।